रचनाओं को हम लोग अलग-अलग करकर लिखेंगे कि सबसे लंबी या प्रभंधात्मक कविताएं कौन सी हैं संकलन संगरह कौन सा है कहानी संगरह कौन सा है रचनाओं के नाम और उनके इस्त्वी ठीक है आजागे रचनाओं पर प्रमुक रचनाओं सूरे कांत्रे पाठे निराला जी की सबसे पहले हम लोग देखेंगे लंबी या प्रभंधात्मक कविताएं सबसे पहला क्या देखेंगे हम लोग सबसे पहले में लिखें लंबी एवं प्रभंधात्मक कविताएं बताईए तो इसमें किस कविता का नाम आना चाहिए अभी हमने बात की थी उस कविता के बारे में कौन सी कविता है जिसका नाम इसमें अवश्यक रूप से आना चाहिए आप लोग बताईए मैंने अभी बद कहा कि निराला जी की लिखी हुई एक कविता है, बहुत मर्मस फर्सी है, बहुत लंबी कविता है, कौन सी कविता है जो इसमें आएगी, नाम बताईए आप लोग फिर मैं लिखना शुरू करूँगी, प्रमुक रचनाओं में से एक कही जा सकती है, मैं उसका जगा छोड़ रही मैंने आपको इसकी कथावस्तु बताई थी, क्या है राम की सक्ति पूजा, जब ये पढ़ेंगे तब और मजा आएगा पढ़ने में, जी सबसे पहली है सरोज स्मृती, सरोज स्मृती कहा जा सकता है कि इनकी बहुत बहतरीन रचना है, दुख ऐसा है कि आप पढ़कर आप 1935 की रचना है, ये 1936 की रचना है, तरोज स्मृती 1935, राम की सक्ति पूजा 1936, तुलसिदास 1938 और कुकुर मुता 1942, तुलसिदास कहते हैं, तुलसिदास इनकी रचना है 1938 की और कुकुर मुता बहुत अभी हम लोग बात कर रहे थे न, प्रगतिवाद और प्रयोगवाद की रचना है, यही उसकी ये प्रगतिवाद की रचना है, कुकुर मुता, इसमें क्या खास बात पता है आपको, इसमें कुझी पतिवर्ग किस तरह से भारत में उस समय अपने पैर जमा रहा था, कितनी तकलीफें उभर कर आ रहे थी, लोग किस तरह से इन चीज़ों को समझ नहीं पा रहे थे, यह सारी चीज़ें कुकुर मुता में लिखी गई है, और यह दो भागों में प्रकाशित है, पहला भाग है 1941, दूसरा भाग है 1942, और सबसे अंत में इसका संसोधित संस्क्रान आता है 1948 में, ठीक है, यह रचना है 1942, ऐसे तो इसको कमबाइन करके यही कहा जाता है, और पहला भाग, पहला भाग, देखियो मैं क्या लिख दे रही हूं, इसका पहला भाग है 1948 और दूसरे भाग की बात करेंगे, दूसरा भाग है 1942, यहाँ पर लिख लिजे संसोधित, मतलब पूर्ण रूप से संसोधित संसकरन जो आया, संसोधित संसकरन इसका प्रकाशित हुआ, वो हुआ संसोधित संसकरन आया 1948 में, ठीक है, कवाया संसोधित संसकरन आया 1948 इस, ठीक है, सबसे लंबी प्रबंधाक्मक का विताए हैं, सरोच स्मृति, राम की सक्ति पूजा, तुलसी दास और कुकुर्मुता, कुकुर्मुता दो भाग में है, रथम भाग 1941, जित्ति भाग की बात करेंगे 1942, और इसका संपूर्ण संसोधित संसकरन आया 1948 में, ये दोनों का विताएं बहुत जादा इंपॉर्टेंट है, सरोच स्मृति, राम की सक्ति पूजा, पीजेटी के सिलबस में राम के सक्ति पूजा अलगी हुई है, जब हम लोग इसको पढ़ेंगे, तब आपको दूसरा, लिखिए, इनके प्रमुख कावे संकलन, संकलन मतलब संगरा, प्रमुख कावे संकलन, सबसे पहले अनामिका कब की रचना है, बताईए, प्रथम कावे संकलन है, अनामिका उन्निस सो तेस की रचना है, ठीक है, लिख लिजेए इसको कि ये प्रथम है, अनामिका 1923 प्रेथम काव्य संकलन अनामिका इनकी लिखी कविताओं का सबसे पहला काव्य संकलन प्रकाशित हुआ था कब 1923 में इसके बाद आते हैं परिमल 1930 से लिखिये दूसरा है परिमल तिथी बिल्कूल अच्छे से लिखियेगा वो जरूरी रहता है क्रम वाले प्रेश्ण अभी तक हमने देखे हैं UGC net में क्रम वाले प्रेश्ण आते हैं और अभी हम लोग questions और देखेंगे जहारखन टीजी टी पीजी टी किये उसमें क्रम वाले questions मैंने मिलान करने में जो मिलान करने में उसमें देखा है यह प्रेश्ण तो आपको इस वी याद रहने चाहिए इसके बाद बात करेंगे गीति का 1936 तीसरा है गीति का कब की रचना है यह है 1936 उसके बाद आजाईए अनीमा अनीमा कब की रचना है 1943 लिखे इसके बाद है अनीमा यह रचना है 1945 पाचवे नमबर पर लिखे नए पत्ते क्या है रचना का नाम नए पत्ते 1946 नए पत्ते यह है 1946 और एक रचना है वो भी 1946 की है बेला नए पत्ते और बेला यह भी कब की है यह भी है 1946 इसके बाद आते हैं अर्चना 1950 क्या है इसके बाद रचना है इसके बाद रचना का नाम है अर्चना संकलन है यह सारे हम लोग संकलन की बात कर रहे हैं संकलन मतलब जिसमें बहुत सारी कविताओं का राम की सक्ति पूजा, उनकी पहली लंबी कविता 1936 की है राम की सक्ति पूजा और सरोज स्मृती 1935 की है तो पहली कौन सी होगी? आप इस्वी देखकर बात करिए, अंदाजा लगाईए आप इस्वी से ही अंदाजा लगा सकते हैं जिसका प्रकाशन पहले होगा वही ने पहली रचना होगी लंबी कविता की बात करेंगे तो सरोज स्मृती भी बहुत लंबी कविता है और जिसका प्रकाशन 1935 में हुआ है और राम की सकती पूजा का प्रकाशन 1936 में हुआ है इसलिए सरोज स्मृती को पहली में माना गया है ठीक, आगे, अरचना की ये सारे महीं बता रही हुँ संकलन आपको, इनमे बहुत सारी कविताओं का संकलन है, जिसमें ये मुस्ट इंपॉटिंट है अनामीका, हमेशा पूछा जाता है अनामिका चाहिए पे है अराधना, आठवे नमबर पे है अराधना और अराधना है 1903, इधर आगे लिख लीजे, नवी रचना है इनकी, गीत कुझ, 1954, गीत कुझ, ये कब की रचना है, ये 1954 की रचना है, इसके बाद आगे लिखिए सांध काकली, क्या नाम है सांध काकली, ये है 1979 की रचना है और इसके बाद आता है राग विराग 1996, सांध काकली लिखिए, सांध काकली में एक खास बात ये है कि इसमें 69 है, सांध काकली में ही निराला जी की लिखी हुई, सबसे अंतिम कविता संकलित है, इसको लिख लिजे, इसमें, लिखिये सबसे अंतिम कविता, इसमें है, इसमें है, उनकी लिखी हुई सबसे अंतिम कविता, और सबसे अंत में है राग विराग, राग विराग का ये है 1996, देखिए, जो संकलन है। उनकी मृत्यू कब हमने पढ़ी, 1961 में उनकी मृत्यू हो गई थी। उनकी मृत्यू के बाद जो भी संकलन आये हुएं ये दो संकलन की बाद करेंगे, सांध्यकाकली और राग विराग ये किसी दूसरे के द्वारा संकलित किये गए हैं और इसमें उनकी सबसे अंतिम जो कविता है कांते काकली में डाली गई है और राग विराग 1996 में संकलित करके आप यह कह सकते हैं कि यह पुना संस्करन होगा संसोधित संस्करन प्रकाशित किया गया होगा नाम अलग देकर क्योंकि यह बहुत बहुत सारे रचनाकारों के साथ हमने देखा आगे अनामिका का संसोधित संस्करन आया 1938 हिसी में हमने क्या अब लिखा अनामिका की तिथी क्या लिखी है 1923 इसका संसोधित संस्करन आया 1938 अगर आपके पास जगह है आपने अनामिका जहां पर लिखा है आपके पास प्लेस है तो आप वहीं पर स्टार बनाए और स्टार बनाक लिखिये इसका संसोधित संसकरन किसकी बात कर रहे हैं हम अनामिका की बात कर रहे हैं संसोधित संसकरन कब आया इसका संसोधित संसकरन आया 1938 में कब आया 1938 में 23 की रचना थी गीत कुंज जहां पर हमने गीत कुंज लिखा है 1954 की रचना है उसका संसोधित संसकरन आया 1969 में कहां पर है गीत कुझ देखिए गीत कुझ इसका लिखिए संसोधित संसकरन कब आया ये आया 1969 में 1954 की रचना थी 1969 में उसका संसोधित संसकरन आया उसके बाद बात करते हैं परिमल, परिमल है 1930 की रचना और इसका संसोधित संसकरन आया 1936 में, परिमल का संसोधित संसकरन कब आया, ये आया 1936 में, आपके पास जगा हो तो आप उसके बगल में ही लिख लीजेगा, ठीक है? राग विराग राम विला सर्मा, बिल्कुल उन्हों नहीं इसका संकलन किया है, 1996 में, लेकिन इसमें सारी कविताएं किसकी हैं? सूर्यकांत्रे पाठे निराला जी की लिखी हुई हैं, तो हम लोग इसको भी पढ़ते हैं कि उनके ही अंदर उनकी कविताओं का संकलन राग वि करेंगे, सबसे अंतिम कविता किस में है? सांधय काकली में, राग विराग का संकलन, इनकी कविताओं का संकलन किसने किया है? राम विलास सर्मा जी ने किया है. आप लोग के Dash जगह है लिख लीजे यहां पर किसने किया है संकलन यह महत्वपूर्पून प्रशन इसमें कन्फ्यूजन क्या हो जाता है कि लोग सोचते है कि निराला जी की रचना है तो संकलन निराला जी नहीं किया है पर बिल्कुल नहीं इस भी देखिए 1996 में है और यह किस किस ने किया है यह किया है राम विलास तर्माजी ने ठीक है यहां तक सब को क्लियर होगा आगे हम लोग देखते हैं इनके प्रमुख कहानी संग्रा प्रमुख कहानी संग्रा सखी को इन्हों ने 1945 में चतुरी चमार के रूप में रूपांतरिद कर दिया था चतुरी चमार इसका भाषा था ये बांगला भाषा में लिखा था चतुरी चमार का नाम आप लोग बार बार सुनियेगा जब आप लोग इस नातक करते हैं और सुर्यकांत्र पाथे जी के बारे में बताया जाता है उसमें उस समय उनकी इस रचना का विशेश कर जिक्र होता है एक है चतुरी चमार दूसरा है सकुल की बीवी तो यह दोनों रचनाय महरतपूर्ण भी हैं इनके नाम भी आपने सुन सबसे पहली कानी संग्रा है इनका लिली यह 1923 इसवी में है लिली का रचना प्रकाशन वर्स इसके बाद दूसरी रचना है सखी 1935 सखी को ही किस नाम से प्रकाशित किया इन्होंने सखी 1935 इसी को कहा गया इसका क्या नाम रखा गया इसी को कहा गया चतुरी चमार बांगला भाशा में 1945 में इसी को कहा गया चतुरी चमार भाशा कौन से है बांगला इसी को कहा गया चतुरी चमार भाशा कौन से है बांगला क्या किया गया रुपांतरित कर दिया गया रुपांतरित किया गया उन्होंने स्वैम किया है न ये खुद निराला जी ने क्या किया चतुरी चमार बांगला 1945 में इसको रुपांतरित कर दिया था इसके बाद आते हैं 1941 की रचना है सकुल की बीवी सुकुल की बीवी ये रचना है 1941 की कहानी है ये सारे है ना कहानियों की बात कर रहे हैं अब हम इसके बाद आता है देवी 1948 इसके बाद आता है देवी 1948 करम से याद रखिएगा करम से याद रखने पर क्या होगा कि आपको कभी भी गड़बडी नहीं होगी कौन कौन से कहानिश देंगरा हमने उनके देखे हैं लिली, सखी, सकूल की बीवी और अंत में है देवी अब अभः देखते हैं इनकी द्वारा लिखे गये प्रमुक उपन्यास कौन कौन से उपन्यास इन्होंने लिखे हैं